नमस्कार साथियों, मैं राकेश प्रजापत आज आप सभी के लिए सरकारी परमानेंट स्टाफ नर्स वैकेंसी लेके आ गया हूं और इसमें टोटल 615 पोस्ट होने वाली है। जॉब लोकेशन आपकी लखनऊ यूपी में होने वाली है। SGPGI की ये वैकेंसी है। पहले भी वैकेंसी दो बार ओपन हो चुकी है और उस वैकेंसी में जिन लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया था उनके लिए इस वैकेंसी में क्या इंस्ट्रक्शन है और इस वैकेंसी में कब से कब तक अप्लाई करना है, क्या शर्तें रहने वाली है, पूरी चीज़ें जानने के लिए वीडियो में शुरू से एंड तक बने रहना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, सभी नर्सिंग के फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर दें ताकि सभी इस वैकेंसी में अप्लाई कर सके। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके पास में हमारा बेल आइकन दबाकर ऑल का जो नोटिफिकेशन है उस पर क्लिक कर दें ताकि नर्सिंग ट्रेंड के अपकमिंग को भी मिस नहीं करोगे। तो गाइज वैकेंसी को निकाला है SGPGI ने, यानी Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences, और इसकी जॉब लोकेशन लखनऊ यूपी में आपके लिए होने वाली है। गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी आपके लिए होने वाली है। सिस्टर ग्रेड सेकंड यानी स्टाफ नर्स की वैकेंसी रहेगी। टोटल पोस्ट 617 रहेगी। अगर आपने BSc nursing post basic BSc nursing की है और ऑल इंडिया में कहीं का भी रजिस्ट्रेशन है, किसी भी स्टेट का रजिस्ट्रेशन है, तो इस वैकेंसी में आप अप्लाई कर सकते हैं। BSc nursing post basic BSc nursing के कैंडिडेट्स को किसी भी एक्सपीरियंस की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। दूसरी जो आपकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन आती है वो आती है जीएनएम डिप्लोमा की। जीएनएम डिप्लोमा के कैंडिडेट्स है वो भी किसी भी स्टेट या इंडियन नर्सिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड है तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके सामने यहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी आपकी नर्सिंग पूरी होने के बाद का, और कम से कम 50 बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। तो जीएनएम वालों को दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए और फ्रेशर कैंडिडेट्स है वो सिर्फ बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में आ जाती है कि ये जो वैकेंसी है इसमें ऑनलाइन फॉर्म आपसे अप्लाई किए जाएंगे, लेकिन ये वैकेंसी है ये दो बार पहले भी निकल चुकी है, जिसका नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है। हो सकता है 18-19 में ये वैकेंसी निकली हो। तो इसमें साफ लिखा गया है कि पिछले जो दो नोटिफिकेशन थे जिसमें अगर आपने इस पोस्ट के लिए यानी स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए या फिर जो ऑर्डिनरी ग्रेड ड्राइवर की या फिर जो असिस्टेंट की पोस्ट थी उसमें अगर आपने अप्लाई किया है तो भी आपको शुड आल्सो अप्लाई एफ्रेश, फिर से नए सिरे से आपको अप्लाई करना होगा अगर पहले वाली दोनों वैकेंसी में अप्लाई किया है तो भी। और इनका जो एग्ज़ाम है वो सभी का साथ में होने वाला है। टोटल 617 पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। अब इसमें यहाँ पे लिखा गया है कि जिन लोगों ने पहले की वैकेंसीज में अप्लाई किया था उनको आपको फीस दोबारा देने की ज़रूरत नहीं है, आपको दोबारा फीस सबमिट नहीं करनी है। पहले का जो अप्लीकेशन था उसकी डीडी या जो भी आपने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया था उसकी अगर फीस की रिसिप्ट है तो वो आपको जो उसकी कॉपी है वो आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते वक्त जो भी वहाँ पे असाइन प्लेस आता है वहाँ पे आपको सबमिट करनी है, यानी अपलोड करनी पड़ेगी। आपको फीस नहीं देनी है, लेकिन फॉर्म फिर से आपको भरना पड़ेगा। अब ये वैकेंसी 18-19 में आई थी तो कुछ जो कैंडिडेट्स हैं वो वहाँ पे ओवर एज हो गए हैं, तो इसमें लिखा गया है कि एज का जो क्राइटेरिया है वो पुरानी वैकेंसी के आधार पर ही रखा जाएगा, जिन लोगों ने पहले अप्लाई कर दिया गया। और अब जो फ्रेशर कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, न्यू कैंडिडेट्स जो अप्लाई कर रहे हैं उनका एज का रिलैक्सेशन है वो अब की जो डेट्स है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे रहने वाला है। तो ये सिंपल सी क्राइटेरियाज थी इस वैकेंसी के बारे में गाइज। और जो टर्म्स एंड कंडीशन है एज का, फीस का, रिजर्वेशन का, अदर टर्म्स एंड कंडीशन है, ये आपको जो SGPGI की ऑफिशियल साइट है W W W dot S G P G I dot A C dot in, इस पर 10 जुलाई 2020 से सारी चीज़ें मिल जाएगी। उससे पहले इस साइट पे कुछ भी नहीं है, ये अखबार की एक कटिंग अपने पास पहुंची है, इसके आधार पर मैंने वीडियो बनाया है। और आपके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो 10 जुलाई 2020 से ही भरे जाएंगे। लास्ट डेट क्या रहेगी इसके बारे में अभी इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगर आप चाहोगे कि इस वैकेंसी का जब नोटिफिकेशन पूरा आए तो फुल डिटेल में आपके लिए वीडियो बनाऊं कि कैसे अप्लाई करना है, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, पहले जो कैंडिडेट्स अप्लाई कर चुके हैं उनको और क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है और किस तरह से इस वैकेंसी की तैयारी करनी है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करें तो मैं उसके बारे में एक नया फ्रेश वीडियो बनाकर आपको सूचित कर दूंगा। बाकी जब भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन इसका ओपन हो जाएगा फिर से आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दिया जाएगा। तो जल्दी हाजिर होता हूँ गाइज नेक्स्ट वीडियो कर, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Thank you friends.